हेलो स्टूडेंट्स, मैं आनंद सर स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel sci fi study में। स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम लोग कक्षा 10 त्रिभुज अध्याय 6 का महत्वपूर्ण उदाहरण हल करने वाले हैं। स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम लोग इस चैप्टर से रिलेटेड उन महत्वपूर्ण उदाहरण को हल करने वाले हैं जो 2025 बोर्ड परीक्षा के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। इस वीडियो में हम लोग कुल मिलाकर 8 महत्वपूर्ण उदाहरण को हल करने वाले हैं और यह सभी उदाहरण आपके कई साल रिपीटेड हैं बोर्ड परीक्षाओं में और 2025 बोर्ड परीक्षा के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं और एक एक उदाहरण को ध्यानपूर्वक समझते हैं। साथ ही साथ आपको बता दें कि यहाँ पे जो भी सिलेबस कंप्लीट करवाया जा रहा है वह न्यू सिलेबस 2024-25 के हिसाब से कंप्लीट करवाया जा रहा है और जितना महत्वपूर्ण आपकी एक्सरसाइज है, प्रश्नावली है, उतना ही अधिक महत्वपूर्ण आपके उदाहरण भी हैं, क्योंकि परीक्षा में आपको उदाहरण से भी प्रश्न पूछा जाता है। तो आप केवल प्रश्नावली ही हल करेंगे तो काम नहीं चलने वाला है, उदाहरण भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। तो इसलिए सभी उदाहरण को ध्यानपूर्वक समझिएगा। यहाँ पे जितने भी उदाहरण लिए गए हैं सभी अत्यंत महत्वपूर्ण हैं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उदाहरण फर्स्ट है, चित्र में ए ओ बटे में ओ सी बराबर बी ओ बटे में ओ डी बराबर एक बटे तीन और यदि डी सी बराबर एक दशमलव पाँच सेंटीमीटर तो ए बी का मान ज्ञात कीजिए। ठीक है, अब यहाँ पे चित्र दिया हुआ है तो देखिए कैसे हल करेंगे। सबसे पहले जो चीजें हमें पता है उस उन चीजों को लिख लेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमें क्या पता है, तो यहाँ पे लिखेंगे दिया है। ठीक है, क्या है, दिया है, दिया है। अब देखिए दिया क्या हुआ है यह देखते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है ए ओ बटे में ओ सी, ए ओ बटे में ओ सी बराबर बी ओ बटे में ओ डी बराबर एक बटे में तीन, यह दिया हुआ है। दूसरा आपका क्या दिया हुआ है, डी सी बराबर एक दशमलव पांच सेंटीमीटर। क्या दिया हुआ है, डी सी बराबर एक दशमलव पांच सेंटीमीटर और आपको ए बी का मान ज्ञात करना है। ठीक है ना, ए बी का मान ज्ञात करना है तो ए बी बराबर क्वेश्चन मार्क। ठीक है, अब यहां से देखिए जब यह अनुपात आपको दिया हुआ है कि ए ओ अनुपात ओ सी बराबर बी ओ अनुपात ओ डी, यानी जब दोनों त्रिभुज का यानी ए ओ बी और डी ओ सी इन दोनों की जो संगत भुजाएं हैं समान अनुपात में, यानी उनके अनुपात आपस में बराबर हैं, तो हम यहां से कह सकते हैं कि त्रिभुज ए ओ बी और डी ओ सी क्या होंगे, समरूप होंगे। तो यहां पर लिखेंगे त्रिभुज ए ओ बी समरूप होगा, या समरूप का चिन्ह है, समरूप होगा त्रिभुज डी ओ सी के। ठीक है, अब जब यह दोनों समरूप होंगे तो संगत भुजाओं का अनुपात आपस में बराबर होगा। अब देखिए हमें ज्ञात क्या करना है, हम संगत भुजाओं का अनुपात उन्हीं भुजाओं के अनुपात को बराबर दिखाएंगे जो हमें ज्ञात करना है। तो देखिए एक तो हम इसको ले लेंगे ए ओ बटे में ओ सी जो कि हमें ज्ञात है। ठीक है ना, तो यहाँ पे देखिए ए ओ बटे में ओ सी बराबर। अब दूसरा किसको लेंगे, देखिए ए बी का मान पूछा हुआ है तो इस भुजा को बोला हुआ है, तो इस भुजा को लेने के लिए अब इसके संगत भुजा इस त्रिभुज में कौन सी है, डी सी है, तो अब यहां पे लिखेंगे ए बी बटे में डी सी। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि इस बात को आप समझ गए होंगे। अब देखिए यहां से मान रख देंगे, ए ओ बटे में ओ सी का मान दिया हुआ है एक बटे तीन, तो यह हो जाएगा आपका एक बटे में तीन बराबर ए बी बटे में डी सी। तो ए बी का मान तो हमें निकालना है, तो यहाँ पे ए बी ही रखेंगे, और डी सी का मान दिया हुआ है एक दशमलव पांच। यहां से तिरछा गुणा करके ए बी का मान ज्ञात कर लेंगे, ठीक है ना। तो यहां से तिरछा गुणा करेंगे तो देखिए क्या हो जाएगा, तीन ए बी बराबर एक दशमलव पांच हो जाएगा, तीन ए बी बराबर एक दशमलव पांच, ठीक है। ए बी बराबर क्या हो जाएगा, यह तीन गुणा में इधर आएगा तो भाग में चला जाएगा, तो ए बी बराबर एक दशमलव पांच बटे में तीन। यह दशमलव हटाने के लिए हम क्या करेंगे, अंश और हर में दस का गुणा कर लेंगे। तो देखिए अंश में गुणा करेंगे दस का तो यह पंद्रह हो जाएगा, और हर में करेंगे तो यह तीस हो जाएगा, ठीक है। पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, ठीक है, पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस। अब यहां से ए बी बराबर क्या हो जाएगा, या तो ए बी बराबर एक बटे दो लिखें, या अगर इसको दशमलव में ले जाएंगे तो यह क्या हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव, तो इसको लिख देंगे जीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, और यही आपका आंसर हो जाएगा स्टूडेंट्स। हमें ए बी का मान ही ज्ञात करना था, तो यही आपका आंसर हो गया। उम्मीद करते हैं कि इस प्रश्न को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए अगले उदाहरण को देखते हैं स्टूडेंट्स। चित्र में त्रिभुज ए एच के और त्रिभुज ए बी सी समरूप त्रिभुज हैं। यदि ए के बराबर दस सेंटीमीटर, बी सी बराबर तीन दशमलव पांच सेंटीमीटर, एच के बराबर सात सेंटीमीटर, तो ए सी का मान होगा, ठीक है ना। तो अब यहां पे देखिए पहले ही आपको बोल दिया है कि त्रिभुज ए एच ए एच के और त्रिभुज ए बी सी यह समरूप है, तो समरूप है तो संगत भुजाओं का अनुपात आपस में क्या होगा, बराबर होगा। तो यहां पे लिखेंगे चूंकि त्रिभुज ए एच के समरूप होगा त्रिभुज ए बी सी के, ठीक है, समरूप होगा। अब देखिए हमें निकालना किसका मान है, हमें ए सी का मान निकालना है, ए सी का मान निकालना है। तो ऐसा अनुपात लेकर चलेंगे कि जो मान गिवन है उसको और इसकी सहायता से हम लोग यहाँ पे संगत भुजाओं का अनुपात लेंगे, ठीक है ना। तो अब यहां से देखिए यह क्या हो जाएगा, ए के बटे में ए सी, ठीक है ना, ए के बटे में ए सी, ए के बटे में ए सी, ठीक है। अब हमें ए सी का मान ज्ञात करना है, यह बराबर हो जाएगा, ठीक है, यह बराबर हो जाएगा। अब इसमें से देखिए हमें क्या क्या पता है, ए के पता है, बी सी पता है, यह सभी मान पता है, ठीक है ना, और एच के पता है। तो अब यहां से हो जाएगा एच के बटे में बी सी, एच के एच के, इस भुजा, इस त्रिभुज का यह भुजा और यह भुजा संगत है, तो एच के बटे में बी सी, ठीक है, अब यहां से मान रख देते हैं। तो देखिए मान रखेंगे तो क्या होगा, ए के का मान दिया हुआ है दस है, तो यहाँ पे दस बटे में ए सी का मान हमें ज्ञात करना है तो इसको ऐसे ही लिखेंगे। एच के का मान आपको दिया हुआ है सेवन और बी सी का मान आपको दिया हुआ है तीन दशमलव पांच। ठीक है, अब यहां से क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे तो देखिए सात ए सी, सात ए सी बराबर हो जाएगा तीन दशमलव पांच गुणे दस। अब तीन दशमलव पांच में दस का गुणा होगा तो यह दशमलव हट जाएगा, पैंतीस हो जाएगा। यानी यहां से हमें क्या मिलेगा, ए सी बराबर, देखिए दस का गुणा होगा तो यह पैंतीस हो जाएगा, ठीक है ना, दशमलव यहाँ आ जाएगा तो संख्या के बाद दशमलव की कोई वैल्यू नहीं होगी, तो पैंतीस हो जाएगा। हमें ए सी का मान चाहिए तो यह हो जाएगा पैंतीस और सात इधर गुणा में इधर आएगा तो बटे में हो जाएगा सात पचे पैंतीस, तो ए सी बराबर हो जाएगा, ए सी बराबर सात सेंटीमीटर। और यही आपका क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, आंसर हो जाएगा। यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि इन दोनों उदाहरण को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए अगले उदाहरण को हल करते हैं स्टूडेंट्स। अगला उदाहरण आपका दिया हुआ है, चित्र में डीई समांतर बीसी है, भुजा एडी की लंबाई ज्ञात कीजिए, जबकि दिया गया है एई बराबर 2.7 सेंटीमीटर, बीडी बराबर 10.8 सेंटीमीटर तथा सीई बराबर 8.1 सेंटीमीटर। तो अब यहाँ पे जो चीजें दी हुई हैं उसको सबसे पहले लिख लेते हैं। तो देखिए दिया क्या है, यहाँ पे लिखेंगे दिया है, दिया है, देखिए दिया क्या है हमें, एई बराबर दो दशमलव सात सेंटीमीटर, ए ई बराबर दो दशमलव सात सेंटीमीटर। फिर बी डी दिया हुआ है, बी डी बराबर दस दशमलव आठ सेंटीमीटर। फिर आपका सी ई दिया हुआ है आठ दशमलव एक सेंटीमीटर, ठीक है। और हमें निकालना क्या है, ए डी की लंबाई निकालना है, तो ए डी बराबर क्वेश्चन मार्क, ठीक है। और आपको क्या दिया हुआ है कि चित्र में जो डीई है और बीसी है एक दूसरे के समांतर है, डीई समांतर है बीसी के, यहाँ पे चूंकि डीई समांतर बीसी, तो देखिए जब डीई समांतर बीसी दिया हुआ है तो यहाँ से थेल्स प्रमेय का हम प्रयोग करेंगे तो जो संगत भुजाओं का अनुपात होगा वो आपस में क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। तो यहाँ से देखिए एडी बटे में डीबी बराबर एई बटे में ईसी, ठीक है। तो यहाँ से थेल्स प्रमेय से हम लिख सकते हैं कि एडी बटे में ए डी बटे में डीबी, ठीक है ना, एडी बटे में डीबी बराबर एई बटे में ईसी, ए ई बटे में ईसी, ठीक है। अब यहां से मान ज्ञात करते हैं, तो एडी का मान हमें ज्ञात करना है तो इसको ऐसे ही रखेंगे एडी को, ठीक है। डीबी का मान आपको दिया हुआ है, यहाँ पे बीडी या डीबी बात एक ही है, ठीक है ना, बीडी या डीबी बात एक ही है। तो अब यहाँ पे दस दशमलव आठ, दस दशमलव आठ बराबर एई, एई का मान है दो दशमलव सात और ईसी का मान या सीई का मान है आठ दशमलव एक। अब इसको हल करके एडी का मान निकालते हैं, तो यहां से तिरछा गुणा कर लेंगे ऐसे और ऐसे, तो यह हो जाएगा आठ दशमलव एक एडी बराबर दो दशमलव सात गुणे दस दशमलव आठ। अब ए डी का मान चाहिए तो यह कहाँ चला जाएगा, बटे में चला जाएगा। तो ए डी बराबर दो दशमलव सात गुणे दस दशमलव आठ बटे में आठ दशमलव एक, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे भी एक स्थान पे दशमलव है, यहाँ पे भी एक स्थान पे दशमलव है, तो हम इसके दशमलव को हटा सकते हैं। देख लीजिए दोनों पे एक एक स्थान पे दशमलव है, तो हम इस दशमलव को हटा सकते हैं, यानी यह इक्यासी हो जाएगा या सत्ताईस हो जाएगा। नौ से भाग देंगे तो नौ के पहाड़ा में इक्यासी नौ बार में आता है और सत्ताईस तीन बार में। अब इस नौ से इसको भाग देंगे तो नौ एक कम नौ, ठीक है, दस में से नौ गया एक, दशमलव आ गया, दशमलव लगा देंगे आठ अट्ठारह, नौ दूनी अट्ठारह, यानी यह एक दशमलव दो और गुणे तीन, तो बारह तिहाई छत्तीस और एक स्थान पे दशमलव, यानी तीन दशमलव छः सेंटीमीटर। यह आपका क्या हो गया, एडी का मान हो गया और यही आपका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे लिख देंगे एडी बराबर तीन दशमलव छः सेंटीमीटर, ठीक है, यही आपका आंसर हो जाएगा स्टूडेंट्स। तो आइए अगले उदाहरण को देखते हैं स्टूडेंट्स। अगला उदाहरण आपका दिया गया है, दिए गए चित्र में त्रिभुज एबीसी के आधार बीसी के समांतर रेखाखंड पीक्यू खींचा गया है। यदि पीक्यू अनुपात बीसी बराबर एक अनुपात तीन तो एपी तथा पीबी का अनुपात होगा। तो देखिए हमें दिया क्या है उसको लिख लेते हैं। यहाँ पे लिखेंगे दिया है, दिया है। देखिए क्या दिया हुआ है हमें, पीक्यू अनुपात बीसी दिया हुआ है बराबर वन रेशियो थ्री, यानी एक अनुपात तीन, ठीक है। दूसरा आपको क्या दिया हुआ है कि बीसी समांतर रेखाखंड पीक्यू, यानी बीसी, बीसी समांतर पीक्यू दिया हुआ है, ठीक है ना। और एपी और पीबी का अनुपात पूछ रहा है, यानी आपसे पूछ रहा है कि एपी अनुपात पीबी बराबर क्वेश्चन मार्क, यह पूछ रहा है। अब देखिए यहाँ पे जब बीसी और पीक्यू यह दोनों एक दूसरे के समांतर हो गए तो यहाँ पे जो त्रिभुज ए पी क्यू और त्रिभुज ए बी सी यह दोनों एक दूसरे के समरूप हो जाएंगे, मतलब दोनों क्या होंगे आपस में, समरूप होंगे, ठीक है ना। ए पी क्यू और ए बी सी क्या होंगे, समरूप होंगे, ठीक है ना, क्योंकि थेल्स प्रमेय से यह क्या हो जाएंगे, समरूप हो जाएंगे। देखिए पीछे थेल्स प्रमेय, थेल्स प्रमेय का विलोम, प्रश्नावली सिक्स ए सिक्स बी पूरा कंप्लीट कर दिया गया है, तो पीछे की वीडियो अगर आप नहीं देखेंगे तो आगे आपको समझ में नहीं आएगा। इसलिए आप सभी विद्यार्थियों से रिक्वेस्ट है कि पीछे की वीडियो एक बार जरूर देखें ताकि आप सभी टॉपिक को अच्छी तरह समझ पाएं। प्रमेय आपको देखना बहुत जरूरी है, तभी आप समझ पाएंगे, क्योंकि यहाँ पे जितना भी उदाहरण है वह सभी प्रमेय पे ही आधारित है, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे थेल्स प्रमेय से अब संगत भुजाओं का अनुपात आपस में बराबर होगा। तो अब यहाँ से देखिए हम संगत भुजाएं किस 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 को लेंगे, यहाँ पे किन किन भुजाओं को बराबर करेंगे, तो हमें एपी और पीबी का मान चाहिए, एपी और पीबी का मान। तो अब उसके लिए हमें एक तो यह ज्ञात है, देखिए पी क्यू अनुपात बी सी ज्ञात है, पी क्यू अनुपात बी सी ज्ञात है। अब संगत भुजाओं को लेते हैं यहाँ पे, तो देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ से, यहाँ से देखिए ए पी बटे में ए बी, ठीक है ना, और यह बराबर होगा पी क्यू बटे में बी सी के। यहाँ पे इस त्रिभुज की भुजा जो ए पी क्यू है तो पी क्यू के संगत ए बी सी में बी सी होगा। तो अब आप लिखेंगे, देखिए ए पी बटे में ए पी बटे में ए बी, ए पी बटे में ए बी बराबर पी क्यू बटे में बी सी, पी क्यू बटे में बी सी, ठीक है। अब यहां से मान रखते हैं, ठीक है ना। तो यहां से देखिए अब क्या हो जाएगा आपका, हाँ, यहाँ पे अब देखिए ए बी को क्या लिख, लिख सकते हैं यहाँ से, यहाँ से पी क्यू बटे में बी सी, अगर उसके मान की बात करें तो यह होगा एक अनुपात तीन का मतलब कि एक बटे में तीन, यानी इसके स्थान पे हमने क्या रख दिया एक बटे तीन। अब देखिए यहाँ से ए बी को हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे ए पी, ए बी को देखिए क्या लिखेंगे, ए बी आपका हो जाएगा ए पी प्लस पी बी। देखिए यहां से यहां तक की जो दूरी है दो पार्ट में, एक यह और एक यह, तो इन दोनों को जोड़ देंगे तो ए बी के बराबर हो जाएगा, यानी ए बी बराबर हो जाएगा, ए बी के स्थान पे हम लिख सकते हैं A P plus P B, A P plus P B बराबर एक बटे में एक बटे में तीन। अब यहां से तिरछा गुणा कर लेंगे ऐसे और ऐसे, तो यह हो जाएगा ए पी प्लस पी बी बराबर थ्री ए पी, ठीक है ना। उम्मीद करते हैं कि यहां तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे। अब देखिए ए पी का पक्षांतर कर देंगे इधर, तो यह हो जाएगा पी बी बराबर थ्री ए पी और माइनस ए पी, ठीक है। पक्षांतर करेंगे तो यहां से देखिए पी बी बराबर थ्री ए पी में से वन ए पी जाएगा, यहाँ गुणांक में कुछ नहीं है तो वन होता है, तो यह हो जाएगा टू ए पी, ठीक है। हमें अनुपात किसका चाहिए, ए पी अनुपात पी बी चाहिए, ए पी अनुपात पी बी। तो देखिए इसको इधर भेज दें, इसको इधर भेज दें, यानी सिंपल हम यहाँ से यह कहेंगे, देखिए यहाँ से क्या कहेंगे कि दोनों पक्षों में पी बी से भाग देने पर, दोनों पक्षों में पी बी से भाग देने पर, तो जब यहाँ पे भाग देंगे तो यह वन आ जाएगा, ठीक है, और यहाँ पे भाग देंगे तो यह हो जाएगा ए पी बटे में पी बी, और यहाँ पे देखिए दो है ए पी के साथ, तो उसको इधर भेजेंगे तो वह बटे में आ जाएगा। यानी आपको अनुपात क्या प्राप्त हुआ है, ए पी बटे में पी बी या ए पी अनुपात पी बी बराबर वन अनुपात टू। तो यहाँ से लिख देंगे ए पी अनुपात पी बी बराबर वन अनुपात टू, और यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो आइए अगले उदाहरण को देखते हैं स्टूडेंट्स। अगला उदाहरण आपका है चित्र में ए ओ बटे में ओ सी बराबर बी ओ बटे में ओ डी बराबर एक बटे दो और ए बी बराबर पांच सेंटीमीटर हो तो डी सी का मान ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो अब देखिए इसको कैसे हल करेंगे। सबसे पहले जो चीजें आपको दी गई हैं उसको लिख लेते हैं यहाँ पे। तो देखिए लिखेंगे दिया है, दिया है। तो देखिए क्या दिया हुआ है यह देखते हैं। दिया हुआ है ए ओ बटे में ओ सी बराबर बी ओ बटे में ओ डी बराबर एक बटे दो। फिर आपको क्या दिया हुआ है, ए बी बराबर पाँच सेंटीमीटर, ए बी बराबर पाँच सेंटीमीटर और डी सी का मान ज्ञात करना है तो डी सी बराबर क्वेश्चन मार्क। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए जब संगत भुजाओं का अनुपात दिया हुआ है तो यहाँ से यह दोनों त्रिभुज आपस में समरूप होंगे, ए ओ बी और डी ओ सी, यह दोनों क्या होंगे, समरूप होंगे। तो अब यहाँ पे लिखेंगे त्रिभुज ए ओ बी, यह समरूप का सिंबल है, चिन्ह है, त्रिभुज डी ओ सी। ठीक है, यह दोनों क्या हो जाएंगे, समरूप हो जाएंगे। अब जब यह दोनों समरूप हुए तो संगत भुजाओं का अनुपात आपस में क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। तो अब यहां से संगत भुजाओं का अनुपात हम कैसे लेंगे, देखिए यहां से देखिए आपका बी ओ बटे में ओ डी बराबर क्या हो जाएगा आपका ए बी बटे में डी सी। ठीक है ना, तो अब यहाँ पे देखिए लिखेंगे इसको बी ओ बटे में ओ डी, बी ओ बटे में ओ डी बराबर ए बी बटे में डी सी, ए बी बटे में डी सी। देखिए मन में एक प्रश्न चल रहा होगा कि कब हम किस भुजाओं को संगत लेंगे, तो यह चीजें निर्भर करती हैं कि प्रश्न में आपको क्या ज्ञात करना है और क्या दिया हुआ है, बस इस बात पे ही निर्भर करती है। ठीक है ना, आपको प्रश्न के आधार पे ही देखना है कि कब किसको किसके संगत लेना है। ठीक है, जैसे यहाँ पे देखिए हमें दो मान ज्ञात हैं, एक ए ओ बटे ओ सी और बी ओ बटे ओ डी। ठीक है, और एक ए बी का मान ज्ञात है, डी सी पूछ रहा है। तो जब ए बी का मान हमें डी सी पूछ रहा है तो इसके अनुपात में ए बी है, तो नॉर्मल सी बात है कि ए बी बटे डी सी हमें लेना है। अब इसमें से हम किसी को ले सकते हैं, चाहे ए ओ बटे ओ सी को ले, चाहे बी ओ बटे ओ डी को लें, कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि दोनों का मान गिवन है। तो देखिए बी ओ बटे ओ डी आपका मान दिया हुआ है एक बटे दो बराबर ए बी का मान आपको दिया हुआ है पांच सेंटीमीटर, तो पांच और बटे में डी सी, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहां से डी सी तिरछा गुणा कर देंगे ऐसे ऐसे, तो डी सी बराबर दो पचे दस सेंटीमीटर। ठीक है ना, यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि यहां तक बिल्कुल आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए अगले उदाहरण को हल करते हैं। अगला उदाहरण आपका है, चित्र में डीई समांतर बीसी हो यदि एडी बराबर यक्स, डीबी बराबर यक्स माइनस टू, एई बराबर यक्स प्लस टू और ईसी बराबर यक्स माइनस वन, तो एक्स का मान ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो अब यहाँ पे देखिए यक्स का मान कैसे ज्ञात करेंगे, एक एक स्टेप को ध्यान से समझिएगा। यहाँ पे कंडीशन ही दिया हुआ है कि यह दोनों क्या हैं, एक दूसरे के समांतर हैं। ठीक है ना, डीई समांतर बीसी दिया हुआ है, तो यहाँ पे लिखेंगे चूंकि डीई समांतर बीसी, यह क्या है, दिया है, दिया है, ठीक है ना, दिया है। जब यह दिया हुआ है तो यहां से जो संगत भुजाएं होंगी उनका अनुपात क्या होगा, आपस में बराबर होगा, ठीक है ना। और यक्स का मान पूछ रहा है, यक्स का मान मतलब हमसे एडी का मान पूछ रहा है, ठीक है ना। यक्स का मान मतलब क्या है, एडी का मान पूछ रहा है। तो यहाँ पे देखिए सभी मान गिवन है, तो एडी बटे में डीबी बराबर एई बटे में ईसी, यहाँ से कर देंगे। यह किससे हो रहा है, तो यह हो रहा है आपका थेल्स प्रमेय से। जब यहाँ पे इन दोनों का अनुपात बराबर है तो संगत भुजाएं, यहाँ पे यह दोनों त्रिभुज समरूप होंगे, त्रिभुज ए डी ई और त्रिभुज ए बी सी। यहाँ पे लिख सकते हैं, देखिए त्रिभुज ए डी ई समरूप होगा त्रिभुज ए बी सी के, त्रिभुज ए बी सी के। और यह समरूप होंगे तो यहाँ से संगत भुजाएं, भुजाओं का अनुपात बराबर होगा, यानी ए डी बटे में डी बी बराबर ए ई बटे में ई सी, ए ई बटे में ई सी, ठीक है। अब अनुमान रखते हैं यहाँ से, ए डी का मान क्या दिया हुआ है, यक्स बटे में डी बी का मान यक्स माइनस टू बराबर ए ई का मान यक्स प्लस टू और ई सी का मान यक्स प्लस वन, ठीक है। अब यहां से इसको हल करते हैं, हल करके यक्स का मान निकालते हैं, ठीक है ना। तो अब यहां से हल करके यक्स का मान, तो यहां क्या करेंगे, तिरछा गुणा करेंगे ऐसे और ऐसे, तो गुणा करेंगे तो यह हो जाएगा यक्स ब्रैकेट में यक्स प्लस वन, ठीक है, यक्स ब्रैकेट में यक्स प्लस वन, और यह हो जाएगा आपका यक्स प्लस टू और यहाँ पे क्या है यक्स माइनस टू। तो यह A plus B A minus B यानी A square minus B square हो जाएगा। यहाँ पे गुणा करेंगे तो देखिए यक्स स्क्वायर आप प्लस यक्स, यहाँ पे हो जाएगा A plus B A minus B यानी A square minus B square, तो ए स्क्वायर यानी यक्स का square minus B square, B मतलब टू का स्क्वायर, तो टू का स्क्वायर हो जाएगा फोर। यहाँ पे पक्षांतर करेंगे तो यक्स स्क्वायर से यक्स स्क्वायर कट जाएगा, यक्स बराबर हमें क्या मिला, यहाँ से यहाँ पे आपका, यहाँ पे मान आपका यक्स माइनस वन है, देखिए यहाँ पे, यहाँ पे यक्स माइनस वन है तो यह माइनस होगा, ठीक है ना, तो यहाँ पे यह भी माइनस हो जाएगा। तो देखिए यह माइनस और यह माइनस दोनों मिलकर प्लस हो जाएंगे, यक्स बराबर क्या आया, चार आया, ठीक है ना, यक्स बराबर चार, और यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि यहां तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए अगले उदाहरण को हल करते हैं स्टूडेंट्स। अगला उदाहरण है आपका, दी हुई आकृति में पी एस बटे में एस क्यू बराबर पी टी बटे में टी आर है, तब कोण पी एस टी बराबर कोण पी आर क्यू है, तो सिद्ध कीजिए कि त्रिभुज पी क्यू आर एक समद्विबाहु त्रिभुज है। तो देखिए यहाँ पे दिया क्या हुआ है, सबसे पहले उसको लिखते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है कि कोण, देखिए यहाँ पे लिखेंगे दिया है, दिया है, देखिए क्या दिया हुआ है यहाँ से, यहाँ पे दिया हुआ है कोण पी एस टी यह बराबर है कोण पी आर क्यू के, यह दिया हुआ है। दूसरा आपका क्या दिया हुआ है, पी एस बटे में एस क्यू, देखिए पी एस बटे में यस क्यू यह बराबर है पी टी बटे में टी आर के। देखिए पी एस बटे में यस क्यू यह बराबर है पी टी बटे में टी आर के। तो देखिए जब किसी त्रिभुज की जो भुजाएं हैं अगर समान अनुपात में विभाजित हों तो जो रेखा उसे समान अनुपात में विभाजित करती है वह त्रिभुज के तीसरी भुजा के समानुपाती, वह तीसरी भुजा के समांतर होती है, ठीक है ना। थेल्स प्रमेय के विलोम में हमने पढ़ा हुआ है कि जब किसी त्रिभुज की जो रेखा है उसे समान अनुपात में बांटती है, यानी यहाँ पे आप समान अनुपात में देख देख सकते हैं कि पी एस बटे में एस क्यू बराबर पी टी बटे में टी आर, तो वह तीसरी भुजा यानी त्रिभुज पी क्यू आर की तीसरी भुजा कौन सी है, क्यू आर, क्यू आर के समानुपाती होगी, यानी एस टी समानुपाती होगा क्यू आर के। यहां से हम कह सकते हैं कि एस टी समानुपाती क्यू आर, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि इस बात को एस टी समांतर क्यू आर, समानुपाती नहीं माफी चाहेंगे, एस टी समांतर क्यू आर, ठीक है। अब यहां से जब यह समांतर हो गए तो यहां से देखिए, यहां पे जब यह दोनों लाइनें समांतर हो गई तो यह एक तिर्यक रेखा हो जाएगी। यह क्या होगी, एक तिर्यक रेखा होगी। तो कोण यस और कोण क्यू यह आपस में क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। यहां से जब यह समांतर रेखा हो गई तो पी क्यू क्या हो जाएगा, एक तिर्यक रेखा हो जाएगी। तो कोण यस और कोण क्यू आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। क्यों, कैसे, संगत, संगत कोण हो जाएगा, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे देखिए इसको क्या लिखेंगे, कोण यस को पी एस टी, देखिए कोण पी एस टी बराबर होगा कोण पी क्यू आर के। कोण कैसे लेते हैं यह आपको हम इंट्रोडक्शन वीडियो में बता चुके हैं, तो उस वीडियो को एक बार जरूर देखें ताकि आपको पता चल जाए कि कोण को कैसे लिया जाता है। तो यहाँ पे लिख देंगे संगत कोण, ठीक है ना, संगत कोण, इंग्लिश में बोलते हैं करस्पॉन्डिंग एंगल, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज आपको दिया हुआ है, इसको हम चाहें तो समीकरण फर्स्ट बना सकते हैं। और यहाँ पे एक चीज दिया हुआ है कि कोण पी एस टी यह बराबर दिया हुआ है कोण पी आर क्यू के, तो इसको समीकरण दो बना लेंगे। यह आपको क्या है, दिया हुआ है। अब देखिए जब भी किसी समीकरण का अगर एक पक्ष बराबर है तो उसका दोनों पक्ष आपस में बराबर हो जाता है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि लेफ्ट हैंड साइड बराबर है तो राइट हैंड साइड भी आपस में क्या हो जाएगी, बराबर हो जाएगी। यानी यहां से हम कह सकते हैं कि कोण पी क्यू आर बराबर हो गया कोण पी आर क्यू के, ठीक है। अब यहां पे देखिए, अब यहां से कोण क्यू और कोण आर जो बीच में होता है वही लेते हैं, यानी कोण क्यू और कोण आर आपस में बराबर हो गए। और एक बात ध्यान से समझ लीजिएगा कि जब भी किसी त्रिभुज के दो कोण आपस में बराबर हों तो उसके आमने सामने की भुजाएं आपस में बराबर होती हैं। जैसे यहाँ पे कोण क्यू और कोण आर हमने बराबर दिखा दिया, तो कोण आर के सामने की भुजा पी क्यू और कोण, कोण क्यू के सामने की भुजा पी आर, यह दोनों आपस में क्या हो जाएगी, बराबर हो जाएगी। यह बात ध्यान रखिएगा कि जब भी दो कोण आपस में बराबर हों तो उनकी सम्मुख भुजाएं आपस में बराबर होती हैं। तो यहां से हम कह सकते हैं कि जो पी क्यू लाइन है वह बराबर हो जाएगा पी आर के, ठीक है। और यही हमें सिद्ध करना था। देखिए समद्विबाहु त्रिभुज में क्या होता है कि दो भुजाएं आपस में बराबर होती हैं, तो यहां पे हमने दिखा दिया कि पी क्यू और पी आर आपस में बराबर हैं। तो अब यहां से लिख सकते हैं अतः अतः त्रिभुज पी क्यू आर एक समद्विबाहु त्रिभुज है। त्रिभुज पी क्यू आर एक समद्विबाहु त्रिभुज है, समद्विबाहु, समद्विबाहु त्रिभुज है, ठीक है, समद्विबाहु त्रिभुज है। उम्मीद करते हैं कि इस उदाहरण को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए अगले उदाहरण को हल करते हैं और यह इस वीडियो का अंतिम उदाहरण। त्रिभुज ए बी सी में डी ई समांतर बी सी है तो ए डी का मान ज्ञात कीजिए, जबकि डी बी बराबर सात दशमलव दो सेंटीमीटर, ए ई बराबर एक दशमलव आठ सेंटीमीटर, ई सी बराबर पाँच दशमलव चार सेंटीमीटर। अब यहाँ पे चित्र दिया गया है, इसके माध्यम से हमें हल करके दिखाना है, ठीक है। तो अब देखिए इसको कैसे हल करेंगे, एक एक स्टेप को ध्यान से समझिएगा यहाँ से। अब यहाँ पे जो चीजें हमें ज्ञात हैं सबसे पहले लिख लेंगे दिया है, ठीक है ना। यहाँ पे क्या लिखेंगे, दिया है। तो क्या क्या दिया हुआ है यह देख लेते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे दिया है डीबी बराबर सात दशमलव दो सेंटीमीटर, ठीक है ना। यहाँ पे दिया है, यहाँ पे लिख लेंगे दिया, दिया है, क्या दिया हुआ है, डीबी बराबर सात दशमलव दो सेंटीमीटर। फिर दिया हुआ ए ई एक दशमलव आठ सेंटीमीटर, ई सी बराबर पाँच दशमलव चार सेंटीमीटर। और निकालना क्या है, ए डी का मान निकालना है, ठीक है ना, ए डी का मान निकालना है। अब यहां से देखिए एक कंडीशन और आपको दिया हुआ है कि डी ई समांतर बी सी, डी ई समांतर बी सी, ठीक है। तो डी ई समांतर बी डी है, ठीक है ना, बी सी है, तो थेल्स प्रमेय से हम कह सकते हैं कि त्रिभुज ए डी ई समरूप होगा त्रिभुज ए बी सी के, ठीक है ना। यहाँ से चूंकि डी ई समांतर बी सी, तो थेल्स प्रमेय से क्या हो जाएगा, त्रिभुज ए डी ई समरूप होगा त्रिभुज ए बी सी के, ठीक है। यह दोनों समरूप होंगे तो जो संगत भुजाएं होंगी उनका अनुपात क्या होगा, आपस में बराबर होगा। तो अब यहां से देखिए ए डी बटे में डी बी, ठीक है ना, ए डी बटे में डी बी बराबर होगा ए ई बटे में ई सी के। तो अब यहाँ पे यही लिखेंगे, देखिए ए डी बटे में डी बी बराबर ए ई बटे में ई सी, ठीक है। मान रख देते हैं। देखिए हमें ए डी का मान ज्ञात करना है तो इसको ऐसे ही रखेंगे, ए डी को। डी बी का मान आपको क्या दिया हुआ है, सात दशमलव दो, तो यहाँ पे सात दशमलव दो। ए ई, ए ई का मान है एक दशमलव आठ और ई सी का मान है पाँच दशमलव चार। अब यहाँ से इसको हल कर लेते हैं तो तिरछा गुणा कर देते हैं, ठीक है। तिरछा गुणा ऐसे और ऐसे गुणा करते हैं तो यह हो जाएगा आपका पाँच दशमलव चार ए डी बराबर एक दशमलव आठ गुणे सात दशमलव दो। अब यहाँ पे यह कहाँ जाएगा, बटे में जाएगा, इधर गुणा में है तो इधर आएगा तो बटे में जाएगा, तो ए डी बराबर हो जाएगा एक दशमलव आठ गुणे सात दशमलव दो बटे में पाँच दशमलव चार। अब देखिए दोनों पे यहाँ पे देखिए इस पे एक स्थान पे दशमलव है और इधर भी एक स्थान पे दशमलव हटा देंगे तो अट्ठारह एक कम अट्ठारह, अट्ठारह तिया चौवन, तीन से इसमें भाग दे देंगे तो तीन दूनी छः, ठीक है, दशमलव लगा देंगे, सात में से छः गया एक, बारह, तीन चौके बारह, यानी ए डी का मान यहाँ से क्या आ गया दो दशमलव चार सेंटीमीटर, ठीक है, दो दशमलव चार सेंटीमीटर। तो यहाँ पे लिख देंगे ए डी बराबर दो दशमलव चार सेंटीमीटर और यही आपका क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस वीडियो में स्टूडेंट्स आठ उदाहरण हम लोग एक से लेकर आठ तक आठ उदाहरण और वह भी महत्वपूर्ण उदाहरण हल किए हैं, जो कि सभी देखिए यहाँ पे यह उदाहरण कई रूपों में पूछा जा सकता है। एक तो ऐसे उदाहरण आपको ऑब्जेक्टिव में भी देखने को मिल सकते हैं जहाँ पे चार ऑप्शन दे देगा और वहाँ पे सही ऑप्शन आपको चुनना होगा, इस टाइप से पूछ सकता है। दूसरा आपसे यह पूछ सकता है कि अगर इसको हल करने के लिए दे देगा और आपको ऐसे हल करना रहेगा तो वह टू मार्क्स में पूछेगा। अगर आपका बहुविकल्पी रूप में आएगा तो एक नंबर में आएगा। तो प्रश्नावली सिक्स ए और सिक्स बी के बीच के जितने भी महत्वपूर्ण उदाहरण थे जो कि बोर्ड परीक्षा 2025 के लिए इंपॉर्टेंट हैं, उन सभी उदाहरण को यहाँ पे कंप्लीट कर लिया गया और उम्मीद करते हैं कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को देखने के बाद सबसे पहले तो पेन कॉपी लेकर जरूर बैठें, सभी उदाहरण को हल करें। जितना आपका महत्वपूर्ण प्रश्नावली है उतना ही अधिक महत्वपूर्ण उदाहरण भी है, क्योंकि परीक्षा में उदाहरण भी पूछा जाता है, ठीक है ना। वीडियो को देखने के बाद अपने दोस्तों तक शेयर करें ताकि अन्य विद्यार्थियों की हेल्प हो सके, क्योंकि चैनल का उद्देश्य यही है कि उन विद्यार्थियों की सहायता करना जो पैसे के अभाव में कोचिंग नहीं कर पाते हैं। तो अधिक से अधिक मात्रा में इसको अपने दोस्तों तक पहुंचाएं ताकि अन्य विद्यार्थियों की हेल्प हो सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ महत्वपूर्ण प्रमेय के साथ। धन्यवाद।